इस वक्त हम राची के इतहासिक जगनात पूर मंदिल के सामने हैं। आप देख सकते हैं हमारे पीछे भगवान जगनात का भवे रथ तयार है। इसी रथ में भगवान अपने अपनी बहन सुभद्रा और भाई बलभद्र के साथ यात्रा पर निकलेंगे। आप देख सकते हैं इस रथ को बड़े ही भवे तरीके से सजाया गया है और जो पूरी का स्वरूप होता है रथ का उसी ढंग सही से बनाया गया है। लोगों की भीड़ आप देख सकते हैं रथ के ठीक पीछे भगवान जगनात का परसिद्ध मंदीर है जहां जो सरधालू है सुभस नहीं लाइन लगकर भगवान का दर्सन कर रहे हैं। जो की रथ यात्रा की तैयारिया जो है पूरी कर ली गई है लगवक आज साम के पांच बजे करीब इस रथ में भगवान सवार होंगे अपने भाई और बहन के साथ उसके बाद इसकी यात्रा निकलेगी और अगर हम बात करें तो सुरक्षा के भी हुकता इंतिजान किये ग दूर दूर तक हर तरह भगती ने जरा रहे हैं अब देख सकते हैं सुरक्षा के लिए होर्स जो है यहां पर डिप्यूट की गई है चप्पे चप्पे पर तैनाती की गई है ताकि कहीं से भी किसी को कोई दिक्कत नहों महिला बटालेन को भी लगाया गया है इसके अलावा जो CRPF, IRB, रांची जीला बल हैं इसके अलावा जो CCTV फुटेज के जरिये निगरानी की जा रही है और जो रांची के दो थाना परभारी का ये छेतर आता है एक जगनातपुर से होता है और दूसरा धूरवा दोनों थाना परभारी यहां लगतार मोनिटरिंग कर रहे हैं क क्योंकि अभी तो भीड देख रहे हैं वो सिर्फ एक तिहाई भीड है इससे त्युगनी भीड साम तक जुट जाएगी जवरत यातरा निकलेगा इसके लिए बकाइदा त्यारिया की गई है हम बात करेंगे हमारे साथ जगनातपुर थाना परभारी जगनातपुर थाना प पहले सभी सुबह से भीर है मंदिर में मुर्ति के दर्शन के लिए उसे में भी चारो तरफ फोर्स लगाया गया है लगभग एक हचार फोर्स मेला में डिप्लॉइट किया गया आगे मंदिर की भीर तो अब कम हो गई है मेला में भीर बढ़ गई है अब रत में जग निकलन करने का समय है तो उसमें रत को सुरक्षित तरीके से ले जाएं वहां लोगों की जो भीर होती है उनको कंट्रोल करते हुए यह सारी विवस्थाएं हम लोग कर चुके है सीम के भी आने की सुचना है नहीं अभी तक ऐसी जनकारी तो नहीं मिली है सीम के आने की सूचना भी है लेकिन अनुमान लगा जा रहा है कि लगभग तीन बज़े के करीब सीम पहुंचेंगे आप देख सकते हैं हमारे साथ यहां जो मंदिर समिती के सदस्ट लोग भी है वो भी है यहां पर उनसे बात करते हैं कैसे चल रहा है और आगे क्या है अभी तो उपर का पूजा हो है जितने भी दर्शन करने वाले सो दर्शन कर ला है सरदालों लोग जितने भी है और दो वज़े जगणास्वामी उपर से नीचे रत की और आएंगे और दो वज़े के बाद यहां पर बिस्मु सास्त्र नाम होगा जो कि तीन गंटे के चलेगा उसके आप पांच बज़े और नौ दिन के बाद फिर स्वता यहां पर पूरे नौ दिन जगनात्पूर में उत्सव का महौल रहेगा भगवान अपने घर से निकल कर अपनी मौसी के हां जाएंगे वहां नौ दिनों तक परवास करेंगे और अब देख सकते हैं हुजूम उमड रहा है लगतार भगव हैं आपको और दिखाते हैं कि यह हमने बताया था कि यहां की मिठाईयां बड़ी परसिद्ध हैं आप देख सकते हैं यहां बालुसाही और गाजा यह बहुत फेमस है लगभग 60-70 दुकाने हैं यहां पर जिसमें लोग इसका स्वाद उठाते हैं ग्रामीन इलाकों से अच पीछे दिखाएं वो पीछे वाला जो इलाका है वहां मेला लगा हुआ है और तमाम तरह के जूले और बच्चों को लुभावने वाले जूले वहां पर लगता है यह 9 दिनों तक चलेगा इसमें कई तरह की जो समान होते हैं जो लोग रोजबर्रा के जीवन में खरीतते है वो सभी मिलता है और उसकी काफी खरेदारी होती है तो निश्चित रूप से अब सभी को साम पांच वजे का इंतिजार है जिस समय भगवन अपनी बहन और भाई के साथ रत में विरजबान होंगे और फिर मौसी बाड़ी तक वे पहुँचेंगे और उसके लिए पूरी त पर फूलों से वर्षा की जाएगी भगवान के स्वागत में